अब माननीय सुप्रीम कोर्ट ने मुस्कुराते हुए कहा कि जस्टिस लेडी ने अपनी आंख पे पट्टी क्या बांध ली, सनम तुम तो बेवफा हो गए। कोर्ट के अंदर दया की भीख मांगते आरोपी किस प्रकार बाहर निकलते ही दबंगई दिखाते हुए नीचता पर उतर आते हैं, उसकी एक झलक इस जजमेंट में देखने को मिलती है। एक छात्र नेता जो कि बलात्कार के आरोप में हाई कोर्ट से जमानत की भीख मांग रहा था, उसके तथा उसके साथियों की इस हरकत की वजह से उसकी जमानत को सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया। और जो ऑब्जर्वेशन सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में दिया वो आज हो रहे अपराधों की सच्चाई बयां करता है। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं क्या है मामला। Miss P versus state of Madhya Pradesh के मामले में आरोपी को, जो कि बलात्कार के मामले में हाई कोर्ट से जमानत मिली थी, उसके खिलाफ याचिकाकर्ता ने सुप्रीम कोर्ट का रुख करते हुए हाई कोर्ट द्वारा दी गई जमानत को रद्द करने की मांग की। याचिकाकर्ता ने अपनी दलील में कहा कि हाई कोर्ट ने रिकॉर्ड पर पेश की गई सामग्री को अनदेखा करके जमानत दे दी, जो कि आरोपी का अपराध जमानत लायक नहीं था। और आरोपी द्वारा हाई कोर्ट से जमानत मिलने के बाद सोशल मीडिया पोस्ट तथा होर्डिंग्स के माध्यम से शिकायतकर्ता पर दबाव बनाने का प्रयास कर रहा है। याचिकाकर्ता के वकील ने आगे बताया कि आरोपी ने याचिकाकर्ता तथा उसके परिवार को डराने के लिए होर्डिंग्स उस याचिकाकर्ता के घर के बाहर तथा उसके पिता के कार्यालय के बाहर रणनीतिक रूप से लगाया था, जिससे उन पर दबाव पड़ सके। साथ ही भैय्या इज बैक, back to bhaiya ji, back to role जाने मन जैसे बैनर का उपयोग किया गया था। उसके बाद आरोपी की ओर से पेश हुए एक सीनियर वकील ने अपनी दलील में कहा कि जिन बैनर्स और होर्डिंग्स का हवाला याचिकाकर्ता दे रहा है उसका इस केस से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि वो बैनर्स तथा होर्डिंग्स मां नर्मदा जयंती के उपलक्ष्य में उस जयंती से संबंधित थे। इसके अलावा आरोपी के वकील ने आगे कहा कि आरोपी ने जमानत के किसी भी शर्त का उल्लंघन नहीं किया है। अब माननीय सुप्रीम कोर्ट ने मुस्कुराते हुए कहा कि जस्टिस लेडी ने अपनी आंख पे पट्टी क्या बांध ली, सनम तुम तो बेवफा हो गए। पीठ ने कहा कि भले ही मान लिया जाए कि ये विचाराधीन पोस्टर आरोपी की रिहाई से संबंधित नहीं थे, लेकिन ये पोस्टर उस जयंती से संबंधित भी नहीं लग रहे हैं जिसमें भैय्या इज बैक, back to bhaiya ji, back to role जाने मन, मुकुट तथा दिल की इमोजी इत्यादि का प्रयोग किया गया था। और जो अपराध भैया जी पर यानी आरोपी पर लगे हैं वो गंभीर प्रकृति के हैं, जिनके लिए भैया जी को कम से कम 10 वर्ष की सजा या फिर आजीवन कारावास हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा कि आरोपी के निर्लज्ज आचरण की वजह से शिकायतकर्ता के मन में भय पैदा हो गया है और यदि आरोपी जमानत पर रहता है तो शिकायतकर्ता को स्वतंत्र तथा निष्पक्ष सुनवाई का अवसर नहीं मिल पाएगा, क्योंकि आरोपी गवाहों के साथ छेड़छाड़ कर सकता है तथा गवाहों को प्रभावित कर सकता है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने बैक टू भैया जी से bhaiya ji back to behind the bars का रास्ता दिखाते हुए उसकी दी गई जमानत को रद्द कर दिया और सात दिन के अंदर ही आरोपी को आत्मसमर्पण करने का निर्देश दे दिया। दोस्तों, जमानत किन परिस्थितियों में रद्द की जा सकती है उसके एक डिटेल्ड वीडियो लैंडमार्क जजमेंट के साथ अगले वीडियो में बताएंगे। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी जरूर फॉलो करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।